हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे आलू और Shimla mirch की सब्जी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। तो यहाँ पर मैं तेल लूँगी और इसको हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे आलू। आलूओं को यहाँ पर मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है दो से तीन बार और इनको लंबा लंबा काटा है बिल्कुल इस तरह से। इनको हम लगभग तीन से चार मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे लगातार चलाते हुए। तो इनको फ्राई होते हुए लगभग तीन से चार मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि आलूओं के ऊपर हल्की हल्की कोटिंग्स आ गई है, ये देखिए। तो बस इतना ही हमें फ्राई करना है इनको। अब हम इनको निकाल लेंगे और इसी तेल में मैं फ्राई करूंगी Shimla mirch. Shimla mirch को मैंने अच्छे से वॉश करके इनको डीसीड कर लिया है और लंबा लंबा काटा है। तो इनको भी हम तीन से चार मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। ध्यान रखिए Shimla mirch को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, इनको हल्का क्रंची होने तक ही हमें फ्राई करना है। तो ये लगभग हो चुकी हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे। अब हम लगाएंगे तड़का। तो इसके लिए मैं यहाँ पर लूंगी तेल एक चम्मच, क्योंकि हमने आलू और Shimla mirch को ऑलरेडी फ्राई किया है तो यहाँ पर हम कम तेल डालेंगे। इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग, एक तेज पत्ता, दो लौंग और जीरा। और इसमें मैं डालूंगी धनिया। धनिया को हम अच्छे से हाथों से क्रश कर लेंगे। इन सभी चीज़ों को सौटे कर लेंगे। और अब इसमें डालेंगे एक कटा हुआ बारीक बारीक प्याज। प्याज को हम लगभग तीन से चार मिनट के लिए भूनेंगे अच्छे से। इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, दो कटी हुई लंबी लंबी हरी मिर्चें। इन सभी को हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। तो प्याज जो है लगभग हमारा हो चुका है। अब इसमें डालेंगे टमाटर। टमाटरों को भी मैंने क्यूब शेप में काट लिया है। यहाँ पे मैंने दो से तीन टमाटर लिए हैं। अब इसमें ऐड करेंगे मसाले। इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर आधा चम्मच और लाल कश्मीरी मिर्च पाउडर आधा चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच। आप इसमें धनिया पाउडर और ज़ीरा पाउडर अलग से भी डाल सकते हैं। अब हम टमाटरों को थोड़ा सा मैश होने तक पकाएंगे, बिल्कुल मैश नहीं करना है इनको। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल लें, बिल्कुल थोड़ा सा डालना है। तो आप देख सकते हैं कि टमाटर जो है हल्के हल्के मैश हो गए हैं। बस इतना ही कुक करेंगे इनको। अब इसमें ऐड करेंगे हमारी फ्राई की हुई Shimla mirch और आलू।
अच्छे से मिक्स कर देंगे इनको हम। और इनको हम लगभग दो से तीन मिनट के लिए ही कुक करेंगे, क्योंकि ये ऑलरेडी फ्राई है तो ये हो चुके हैं। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है सब्जी के अंदर। अब हम इसको लगभग दो मिनट के लिए सिर्फ ढककर पकाएंगे। तो दो मिनट के बाद हम इसको चेक कर लेंगे। तो हमारी सब्जी जो है आलू और शिमला मिर्च की हो चुकी है। ये देखिए, देखने में कितनी टेस्टी और मज़ेदार लग रही है। इस पे डालें कटा हुआ धनिया और इसको आप ब्रेकफास्ट में परांठों के साथ, लंच में रोटी के साथ एंजॉय करें। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाएं। अगली बार मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।